नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर Sikho Hindi Me. तो दोस्तों, आज के इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी oppo a5 2020 और आप इसमें यूज़ करना चाहते हैं pendrive, तो फ्रेंड्स आप कैसे यूज़ कर सकते हैं इसको, आइए जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसके लिए अपने स्क्रीन को अनलॉक कर लेना है। उसके बाद आपको इस तरीके से एक pendrive ले लेना है फ्रेंड्स, ठीक है, जो आप pendrive connect करना चाहते हैं, जो आप इसमें यूज़ करना चाहते हैं। और आपको साथ में ही ले लेनी है अपने एक OTG। फ्रेंड्स ये सी टाइप की OTG है। तो दोस्तों शॉप पे जाइएगा, आप किसी भी मोबाइल की दुकान पे जाकर ये सी टाइप की OTG परचेस कर सकते हैं। ये नॉर्मली 30 से 40 रुपए की आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में से इसमें OTG की सेटिंग ओपन कर लेनी है इस तरीके से, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। सेटिंग ओपन करना है फ्रेंड्स। इसके बाद आपको आना है यहाँ पर नीचे की साइड, इसमें आपको एडिशनल सेटिंग में आना है। फिर फ्रेंड्स इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर देखिए मिलेगा आपको OTG के OTG कनेक्शन का ऑप्शन, तो आपको इसको ऑन कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑन करने के बाद आपको अपने pendrive इस OTG में लगा देना है फ्रेंड्स इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, ये हमने OTG लगा दिया है अपने pendrive में। अब अपनी OTG को आपको अपने मोबाइल के अंदर इंसर्ट कर देना है इस तरीके से। तो दोस्तों ये देखिए हमारा ये वाला मेमोरी का जो पेज है इस तरीके से ओपन हो गया। इसमें आपको नीचे की तरफ देखने को मिल जाएगा OTG का ऑप्शन। तो आप इसको ओपन कर कर अपनी कोई भी फाइल इसमें यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप चाहे तो pendrive का डाटा मोबाइल में कॉपी करना चाहे तो वो भी आप कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप अपना pendrive को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.